Welcome students, कैसे हैं आप सभी लोग? आपका अपने चैनल क्विक स्मार्ट टिप्स में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम इस चैनल पर CTET SCIENCE PAPER-2 की तैयारी कर रहे हैं और काफ़ी बच्चों के एग्ज़ाम हो गए और काफ़ी बच्चों के अभी एग्ज़ाम होने हैं। सभी बच्चों के यही रिव्यू आ रहे हैं कि पेपर जो है वो मॉडरेट आ रहा है, पेपर लेंदी आ रहा है और मैथ और साइंस जो है वो आपकी मिक्स आ रही है, जिसकी वजह से थोड़ा कन्फ्यूज़न जो है वो क्रिएट हो रहा है। क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं आ रहे हैं, क्वेश्चन कथन कर कर पूछे जा रहे हैं, एग्जाम्पल की फॉर्म में लॉन्ग लॉन्ग क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, मैचिंग आ रहे हैं। तो बहुत ही ध्यान से क्वेश्चन करने हैं आपको, लेकिन वो तभी कर पाएंगे सारे क्वेश्चन लॉजिकल जब आपकी पूरी थ्योरी क्लियर होगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और या फिर कमेंट भी कर सकते हैं, मैं आपको थ्योरी की पूरी प्लेलिस्ट का लिंक दे दूंगी जिसमें आपकी 28 क्लासेस हैं और 31 टॉपिक हैं। प्लीज़ उनको थॉरली पढ़ लें, जितने भी प्रैक्टिस सेट करें हैं वो सारे कर लें। और आपका चाहे कैसे भी लॉजिकल क्वेश्चन आ रहा है, मैं पूरी गारंटी लेती हूँ 70 से 80% पेपर आप कर लेंगे। और आज का ये जो प्रैक्टिस सेट है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब हमने एनालिसिस करा तो देखा काफ़ी सारे क्वेश्चन जो है वो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, सॉल्ट, मतलब एसिड बेस और सॉल्ट वाले चैप्टर से काफ़ी क्वेश्चन है, तो उसी को कवर करने की मैंने कोशिश की है ताकि आपके जो डाउट हैं वो भी एंड टाइम पर क्लियर हो जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और देखते हैं कुछ 15 बेहतरीन question.
First question practice set का, products of neutralisation reaction are always. एक उदासीकरण की प्रतिक्रिया में जो उत्पाद होता है, जो निकल कर आता है रिएक्शन में से, वो हमेशा क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही होगा, वो हमेशा सॉल्ट और वाटर होता है, लवण और पानी होता है। देखिए न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होता क्या है, जब हम स्ट्रॉन्ग एसिड को, मतलब जो हमारा अम्ल है उसको बेस के साथ, क्षारक के साथ, स्ट्रॉन्ग बेस के साथ, क्षारक के साथ रिएक्शन कराते हैं, तो वो मिलकर आपका क्या कर देते हैं, उस प्रोसेस को उदासीकरण कर देते हैं, न्यूट्रलाइज कर देते हैं। ना वो फिर वो एसिड रहता है और ना फिर वो क्षारक रहता है। तो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में जब स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस, अम्ल और क्षार जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं, आपस में रिएक्शन करते हैं, तो क्या निकल कर आता है, क्या प्रोडक्ट वहाँ पर आता है, वो आपका सॉल्ट होता है और वाटर होता है। एग्जाम्पल मैं आपको दिखा देती हूँ क्वेश्चन नंबर सेकंड में डलिया धोखे से NaOH जो कि आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड है, जो कि आपका एक क्षारक है, बेस है, उसको जब मैंने अम्ल HCl हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्शन कराया तो ये बेस हो गया, क्षारक हो गया, और ये आपका एसिड हो गया, अम्ल हो गया। तो इन दोनों के रिएक्शन से, और ये दोनों काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं, तो इन दोनों के रिएक्शन से क्या बना, ये NaCl जो कि आपका सोडियम क्लोराइड है, जो कि क्या है आपका एक लवण है, सॉल्ट है, और साथ में H2O जो कि आपका वाटर है। तो यही क्वेश्चन था फर्स्ट में कि प्रोडक्ट से क्या रिलीज होता है, तो वो आपका सॉल्ट और वाटर रिलीज होता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही है।
Next question, question number second, the correct way of making a solution of acid in water is to. पानी में अम्ल का घोल बनाने का सही तरीका क्या है? देखिए हमें क्या करना चाहिए, जो पानी है हमारे अंदर भरा हुआ है कंटेनर में, उसमें हमें एसिड अम्ल को डालना चाहिए, ठीक है, ये सही तरीका होता है। आप कभी भी ऐसा नहीं करेंगे कि पहले से ही क्या है कंटेनर के अंदर एसिड भरा हुआ है और उसमें पानी डाल रहे हैं, नहीं, एसिड में अगर आप पानी डालेंगे, क्योंकि एसिड के साथ पानी बहुत जल्दी से रिएक्ट करेगा, वो एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो जाएगी, बहुत अमाउंट में उष्मा हीट जो है रिलीज होगी, जो कि बर्निंग कर सकती है। तो हम क्या करते हैं, जो हमारा सॉल्यूशन होता है पानी का कंटेनर है, उसमें थोड़ा-थोड़ा एसिड मिलाएंगे ताकि क्या हो, रिएक्शन फास्ट ना हो, हीट ज़्यादा प्रोड्यूस ना हो, ताकि आग ना लगे। तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए, हमें ऐड एसिड टू वाटर, अम्ल को पानी में मिलाना चाहिए। तो ये बात अब आप आगे याद रखेंगे। हम क्या करते हैं, हम पानी में, पानी में थोड़ा-थोड़ा एसिड करके डालेंगे, क्योंकि जो एसिड होता है ना पानी के साथ एक्सोथर्मिक रिएक्शन करता है, जिसमें बहुत अमाउंट में उष्मा हीट रिलीज होती है, उष्मा प्रोड्यूस होती है, जिससे क्या होता है, आग लगने का खतरा होता है। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, पानी के अंदर एसिड को डालते हैं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड बी यहाँ पर बिल्कुल सही है। Next question, question number three, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ही सिंपल है, हमने बहुत ही बार करा है, तो इसका आंसर सारे स्टूडेंट को पता होगा। तो कमेंट बॉक्स में भी बताएंगे मुझे कि इसका आंसर क्या है। Turmeric is a natural indicator, on adding it paste to acid and base separately which colour would be observed. हल्दी एक प्राकृतिक संकेतक है, ठीक है। अम्ल और क्षारक को अलग-अलग से इसके पेस्ट में मिलाने पर कौन सा रंग दिखाई देगा, तो बताइए कौन सा रंग दिखाई देगा। कमेंट बॉक्स में आंसर करिए कि जब हम हल्दी का एक पेस्ट, एक यहाँ पर हल्दी का पेस्ट है और एक यहाँ पर हल्दी का पेस्ट है, एक में एसिड मिलाया गया और एक में बेस मिलाया गया, तो बताइए कौन सा कलर आएगा। तो जैसा कि हमने बताया है कि जो टर्मरिक है, जो हल्दी है, वो एसिड के साथ, अम्ल के साथ रिएक्शन नहीं करती है, तो वहाँ पर जो कलर है वो येलो का येलो ही रहेगा। लेकिन जो टर्मरिक है ना, वो बेस के साथ, क्षारक के साथ रिएक्शन करती है और वहाँ पर जो उसका कलर है हल्दी का, वो चेंज हो जाएगा, किसमें, रेड में, लाल में। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। येलो इन एसिड, अम्ल तो रहेगा, अम्ल में तो वो पीली ही रहेगी, क्यों, क्योंकि वहां पर कोई रिएक्शन नहीं हो रही है। लेकिन बेस क्षारक के साथ रिएक्शन करती है टर्मरिक हल्दी, और उसका कलर कैसा कर देती है, लाल कर देती है। इसलिए आपने देखा होगा जब आप हल्दी के पेस्ट के लगे कपड़े को धोते हैं, क्योंकि जो साबुन होता है वो हमारा क्षारक होता है, बेस होता है, तो आप वहां पर देखेंगे जो हल्दी है ना, वो, अ, उस कपड़े को कैसा कलर कर देगी, लाल कलर कर देगी। वो जो दाग होगा हल्दी का वो लाल कलर में बदल जाएगा। और वो ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि जो हल्दी है, जो टर्मरिक है, वो बेस को क्या कर देती है, वो बेस को रेड कर देती है। और जो सोप डिटर्जेंट वगैरह होते हैं वो आपके क्षारक ही होते हैं, बेस ही होते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही है।
Next question, question number four, और ये भी काफ़ी सिंपल और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि हमने इसको बहुत बार करा है और जिन बच्चों को इसका आंसर पता है तो वो तुरंत अभी कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देंगे और बाकी बच्चे इसको देख लेंगे। Phenolphthalein is a synthetic indicator, ये कृत्रिम संकेतक होता है। पहली बात तो आपको ये याद रखनी है फिनोफ्थलीन कैसा इंडिकेटर है आपका, कृत्रिम है, सिंथेटिक इंडिकेटर है। And its colour in acid and basic solution respectively are, और इसका अम्लीय और क्षारीय विलयनों में कैसे रंग होते हैं ये हमें बताने हैं। तो आप याद रखेंगे जो फिनोफ्थलीन होती है ना वो एसिड के साथ रिएक्शन नहीं करती है, तो वहाँ पर इसका रंग कुछ भी नहीं होता, वहाँ पर ये रंगहीन होती है क्योंकि जो फिनोफ्थलीन का सॉल्यूशन होता है उसमें कोई कलर नहीं होता, तो जब उसमें एसिड आप डालेंगे तो वहाँ पर भी उसका कलर में कोई चेंज नहीं आएगा, क्योंकि फिनोफ्थलीन भी जैसे टर्मरिक एसिड के साथ रिएक्शन नहीं करती, सेम ऐसे ही फिनोफ्थलीन जो होती है वो भी आपका एसिड के साथ रिएक्शन नहीं करेगा, वहाँ पर ये कलरलेस रहेगा। लेकिन जो बेस है, जो क्षारक है ना, उसके साथ फिनोफ्थलीन रिएक्शन करता है और वहाँ पर उसका कलर चेंज कर देता है, किसमें, पिंक में, गुलाबी में। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही है। Next question, question number five, जो कि बहुत सिंपल है और इस प्रैक्टिस सेट में सभी बच्चों के स्कोर जो हैं बहुत अच्छे होने चाहिए और आप कमेंट बॉक्स में बताएँगे कि आपने कितना कितना स्कोर किया। When the soil is too basic, plant do not grow well in it, to improve its quality what must be added to the soil. जब मिट्टी बहुत क्षारीय हो जाती है तो पौधे इसमें अच्छी तरह से विकसित नहीं होते हैं। इसकी गुणवत्ता में सुधार लाने के लिए मिट्टी में क्या मिलाया जाना चाहिए? सीधी सी बात है, हम मिट्टी में ऑर्गेनिक मैटर, कार्बनिक पदार्थ मिलाएँगे। जो कार्बनिक खाद होता है, जो पेड़ पौधों का, एनिमल का जो अपशिष्ट होता है, वेस्ट मटेरियल होता है, गोबर वगैरह, उसको हम मिलाते हैं ताकि जो गुणवत्ता है सॉइल की वो वापस आ जाए। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही है। Next question, question number six, litmus a natural dye is an extract of which of the following. Litmus जो कि क्या है, एक प्राकृतिक डाई है, एक नेचुरल डाई है, निम्नलिखित में से किसका एक अर्क है? देखिए जो लिटमस होती है ना, ये लाइकेन से मिलती है और ये लाइकेन यहाँ पर क्या होता है, देखिए बहुत से पेड़ पौधों की छाल के ऊपर इस तरह से कुछ पौधा छोटा सा ग्रे या आ, आपका येलो कलर का एक पौधा उग जाता है जो आपका लाइकेन होता है, या पत्थरों पर भी उग जाता है। आप नेट पर सर्च कर सकते हैं इसके बारे में, तो वहाँ आपको दिख जाएगा ये कैसा पौधा होता है, ठीक है। और इसी में से क्या एक्सट्रैक्ट करा जाता है, क्या किसका अर्क निकाला जाता है, लिटमस पत्र यहीं से निकाला जाता है लाइकेन से। और ये किस लिए यूज़ होता है, ये नेचुरल डाई की तरह होता है, प्राकृतिक डाई होता है, जिसमें लिटमस पत्र पर हम केमिस्ट्री में क्या करते हैं, ये पता करते हैं कि कौन एसिड है और कौन बेस है, क्योंकि ये अम्ल एसिड को क्या कर देते हैं, लाल कर देते हैं। तो यहाँ पर जो ब्लू लिटमस होगा वो रेड हो जाएगा और जो क्षारक होते हैं उसमें क्या कर देते हैं, ये नीला कर देते हैं उनको, तो वहाँ पर जो लाल पत्र होगा वो नीला हो जाएगा। तो ये काम लिटमस का होता है और ये कहाँ से एक्सट्रैक्ट होगा, सीधी सी बात है ऑप्शन नंबर सी लाइकेन, आप इसको याद रखेंगे। Next question, question number seven, neutralisation reaction is a. Neutralisation के बारे में हमने पीछे देख लिया है, ये रिएक्शन क्या है ये हमें बताना है। उदासीकरण प्रतिक्रिया एक क्या है? ये एक केमिकल चेंज है that can not be reversed. देखिए केमिकल चेंज कैसे है, हमने एसिड अम्ल की रिएक्शन कराई थी बेस के साथ, क्षारक के साथ, तो हमारा एक नया प्रोडक्ट बनकर आ गया क्या, सॉल्ट। तो सॉल्ट यहाँ पर एक नया प्रोडक्ट आया है और केमिकल रिएक्शन में यही होता है, रिएक्शन के बाद एक नया सब्सटेंस, एक नया पदार्थ बन जाता है, तो ये केमिकल चेंज हो गया। साथ में ये रिवर्स नहीं हो सकता, ऐसा नहीं कि आप लवण से उसमें से फिर से एसिड और बेस अलग-अलग निकाल दें तो वो चीज़ वापस नहीं हो सकती। तो ये आप क्या है, न्यूट्रलाइजेशन क्या है, उदासीकरण क्या है, ये आपका केमिकल चेंज है that can not be reverse, जिसको उल्टा नहीं जा सकता। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, जो कि बहुत सिंपल है और फिर से रिपीट हो गया है, तो सभी स्टूडेंट इसका आंसर बताएंगे। और याद रखिए ये रिपीट मैंने इसलिए किया है फिर से ताकि ये पॉइंट आपके माइंड में परमानेंट सेट हो जाए। A solution change the colour of turmeric indicator from yellow to red, the solution is. एक विलयन हल्दी संकेतक के रंग को पीले से लाल में बदल देता है, तो हमारा सॉल्यूशन कैसा है? हमारा सॉल्यूशन बेसिक है, क्षारक है, क्योंकि अभी हमने पीछे देखा था क्षारक में जो टर्मरिक होती है वो क्या हो जाती है, लाल हो जाती है। जैसे सोप वगैरह हो गए, सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है ना, जिसे हम कास्टिक सोडा भी बोलते हैं, वो सोप डिटर्जेंट वगैरह में यूज होता है, वो क्षारक है, तो उसमें क्या कलर हो जाता है, ये टर्मरिक कैसा रंग में बदल जाता है, लाल रंग में बदल जाता है बेस के केस में। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही है। Next question, question number nine, which of the following set of substances contain acid. निम्नलिखित में से किस पदार्थ में अम्ल होते हैं ये हमें बताना है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। देखिए लाइम वाटर आ गया, लाइम वाटर जो है चूना पानी जो है ये आपका क्षारक है, बेस है। ग्रेप्स जो होंगे, अंगूर जो होंगे, इनके अंदर एसिड होगा। देखिए सेम ऐसी जो सोप है, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है, कास्टिक सोडा होता है, वो सब सोप में यूज होते हैं। तो सोप भी क्या है आपका, एसिड नहीं है, ये भी आपका बेस है, क्षारक है। सेम ऐसे ही मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जो आपकी क्या होती है, जिसको हम बोलते हैं, अ, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, ये भी आपका क्या है, ये भी आपका क्षारक है। जब आपके पेट में, आपके स्टमक में एसिड ज़्यादा हो जाता है एच सी एल, तो उस समय जो दवाई लेते हैं उसके अंदर मिल्क ऑफ मैग्नीशिया होता है, वो क्षारक होता है, ताकि वो पेट में जाके, हमारे स्टमक में जाके क्या कर दे, न्यूट्रलाइजेशन कर दे, उसको कम कर दे, ठीक है। तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जो आपका मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है, ये भी आपका क्षारक है, बेस है। तो यहाँ पर एसिड की बात कर रहा है तो वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। दही के अंदर भी एसिड होता है, वो हमारा लैक्टिक एसिड होता है दही के अंदर, और विनेगर, विनेगर जो सिरका है उसके अंदर भी हमारा अम्ल होता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही है।
Next question, question number 10, on adding phenolphthalein indicator to colourless solution no change is observed, what is the nature of this solution. रंगहीन विलयन में फिनोफ्थलीन संकेतक को मिलाने पर कोई परिवर्तन नहीं दिखाई देता, इस विलयन की प्रकृति कैसी है। देखिए जब फिनोफ्थलीन में कोई फिनोफ्थलीन किसी सॉल्यूशन में हम फिनोफ्थलीन की बूंदें डाल रहे हैं और वहाँ पर कोई कलर चेंज नहीं हो रहा, तो वो क्या है, वो या तो फिर एसिड है या फिर वो न्यूट्रल स्टेट में है। याद रखिए आइदर एसिडिक और न्यूट्रल, न्यूट्रल के साथ भी अगर सोडियम क्लोराइड हो गया, एन ए सी एल हो गया, उसमें फिनोफ्थलीन मिलाया जाए, क्योंकि जो सोडियम क्लोराइड है, एन ए सी एल है, वो आपका क्या है, वो न्यूट्रल है, वो क्या है आपका उदासीन है, उसमें भी अगर फिनोफ्थलीन मिलाया जाए तो वहाँ पर भी कोई कलर चेंज नहीं होगा। तो याद रखिए उदासीन पदार्थ के अंदर भी फिनोफ्थलीन में कलर चेंज नहीं होता। और एसिड के बारे में तो हमने पीछे देखा ही है कि फिनोफ्थलीन एसिड के साथ रिएक्शन नहीं करता, तो कहाँ पर कलर चेंज नहीं होगा फिनोफ्थलीन में, जब वो सॉल्यूशन या तो अम्लीय हो या फिर आपका उदासीन हो, न्यूट्रल हो, बेसिक होगा, क्षारक होगा, तो कलर आपका पिंक हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही है। Next question, question number 11, match the substance in column 1 with those in column second. तो यहाँ पर हमें मिलान करना है कॉलम 1 का कॉलम सेकंड से। चार ऑप्शन हमें दिए हैं। देखिए जो टार्ट्रिक एसिड है ना, तो ऑप्शन ए जो होगा वो आपका होगा 3 के साथ जाकर मिलान। अनराइप मैंगो जो कच्चे आम होते हैं उनके अंदर आपका टार्ट्रिक एसिड ही पाया जाता है। उसके बाद अगर मैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की बात करूं तो ये हमारा चूना पत्थर या चूना वाला जो पानी होता है, लाइम वाटर होता है, उसमें आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ही उसको बोलते हैं। तो बी जो है वो आपका फिफ्थ के साथ हो जाएगा लाइम वाटर। फॉर्मिक एसिड, देखिए अगर मैं फॉर्मिक एसिड की बात करूं तो ये हमारा चींटी के डंक में, आंट स्ट्रिंग में पाया जाता है, तो ये हो गया सी का आपका 4। सोडियम हाइड्रोक्साइड जो कि आपका क्या हो जाएगा एन ए ओ एच, जो कि आपका एक क्षारक है, ये सोप और डिटर्जेंट के अंदर पाया जाता है, तो डी आपका फर्स्ट के साथ हो जाएगा। सेम ऐसे ही लैक्टिक एसिड होता है ई, वो आपका दही के अंदर पाया जाता है, तो वो आपका कर्ड के साथ हो जाएगा। तो यहाँ पर जो ऑप्शन सही होगा वो पहला ऑप्शन सही होगा। ए का हमारा थर्ड होगा अनराइप मैंगो, बी का हमारा फिफ्थ होगा लाइम वाटर, सी का हमारा आंट स्ट्रिंग होगा चींटी का डंक, और सोडियम हाइड्रोक्साइड आपका सोप होगा 1 होगा, और लैक्टिक एसिड आपका कर्ड होगा, दही होगा, सेकंड होगा। तो फर्स्ट ऑप्शन हो गया यहाँ पर बिल्कुल सही। Next question, question number 12, which of the following statement is incorrect. निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है ये हमें यहाँ पर बताना है।
Substances can be acidic, basic और न्यूट्रल। जी हाँ, पदार्थ आपका अम्लीय भी हो सकता है, क्षारकीय भी हो सकता है, उदासीन भी हो सकता है, ये उस पदार्थ पर निर्भर करेगा कि वो कैसे फीचर अपने अंदर रखता है। तो ये बात तो हो गई सही। Calamine can be use to treat ant sting. जी हाँ, चींटी के डंक के इलाज में हम कैलामाइन का उपयोग करते हैं क्योंकि कैलामाइन आपका क्षारक है और चींटी के डंक में एसिड है, उसको कम करने के लिए हम कैलामाइन का यूज़ करते हैं। ये बात आप याद भी रखेंगे तो ये बात है सही। और हमें गलत स्टेटमेंट यहाँ पर बताना है। अ कंपाउंड इफ एसिडिक, अगर कोई यौगिक जो कि अम्लीय है, will turn all indicator red, सभी संकेतकों को लाल कर देगा। ज़रूरी नहीं है कोई अगर अम्लीय है अलग-अलग इंडिकेटर पे उसका कलर अलग-अलग होगा। जैसे येलो जो आपका टर्मरिक थी, हल्दी थी, वो भी एक इंडिकेटर था, तो उसमें तो अम्ल के साथ कोई रिएक्शन नहीं हो रही है। कोई और इंडिकेटर होगा तो हो सकता है वहाँ पर कोई और रिएक्शन हो, लाल कलर ना हो, कोई और कलर हो। तो ज़रूरी नहीं है कि हर इंडिकेटर पर अम्ल जो है वो लाल कलर दे, ये बात तो बिल्कुल सही नहीं है। तो यही ऑप्शन यहाँ पर क्या होगा, गलत होगा, बाकी सारे स्टेटमेंट सही होंगे। तो आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। चौथा स्टेटमेंट भी देख लेते हैं, blue litmus does not change to red in common salt solution since it is a neutral. जी हाँ, जो कॉमन सॉल्ट है वो आपका न्यूट्रल होता है, जो आपका एन ए सी एल है, सोडियम क्लोराइड है, वो आपका कॉमन सॉल्ट है, वो न्यूट्रल होता है और वहाँ पर कोई फ़र्क नहीं होगा। तो ये बात भी सही है। तो गलत कथन कौन सा है, option number C. Next question, question number 13, जो कि हमारा पेडागॉजी से है। How could learning be made more meaningful for student of class 7 by the teacher while teaching the topic save water. शिक्षक द्वारा कक्षा 7 के बच्चों को पानी बचाओ विषय पर अधिगम को किस प्रकार अधिक सार्थक बनाया जा सकता है। सबसे पहले स्टूडेंट से ये कहा गया कि आप एक पोस्टर बनाओ। ये बहुत अच्छी विधि नहीं होगी क्योंकि साइंस में क्या होता है, क्रिएटिविटी होती है, बच्चे खुद से करें, जहाँ बच्चे सभी मिलकर पार्टिसिपेट करें, प्रोजेक्ट वर्क हो, ये सारी चीज़ें साइंस में होती हैं। Asking student to write an essay, essay तो बिल्कुल बेकार ऑप्शन है साइंस के लिए, हम उनसे निबंध लिखने के लिए बिल्कुल नहीं कहेंगे। Asking student to interview people in their colony about water consumption and carry out water audit. जी हाँ, ये करा सकते हैं हम। सेव वाटर टॉपिक से रिलेटेड है, बच्चों को पानी की खपत पर अपने मोहल्ले के लोगों का साक्षात्कार, कि कितने लोग हैं कि उनका इंटरव्यू लेंगे, बच्चे क्या करेंगे कि आप बताइए पानी कैसे सेव करेंगे, तो हर लोग अपनी अपनी राय देंगे, तो वहाँ पर बच्चे खुद से कर रहे हैं, नई नई चीज़ें सीख रहे हैं, वहाँ पर वो ज़्यादा एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। तो वो जब अपनी कॉलोनी के मेंबर का ही इंटरव्यू लेंगे, पूछेंगे उनसे कि पानी को कैसे बचाएँगे, है ना, ये सारी चीज़ें। और साथ साथ में क्या करेंगे, जल जांच करवाना, जल की जांच भी कराएँगे कि आपका पानी शुद्ध है अशुद्ध है, जैसे उसमें फिटकरी वगैरह डलवा के, मतलब कुछ भी एक्टिविटी वहाँ पर बच्चे करेंगे, इंटरव्यू लेंगे। तो ये आपका सबसे अच्छा बेस्ट मेथड होगा साइंस में, जहाँ क्रिएटिविटी होगी, जहाँ पर डिस्कवरी होगी, वो चीज़ें साइंस में सबसे अच्छी होंगी, जहाँ एक्सपेरिमेंट होंगे, बच्चे खुद से करेंगे, क्योंकि साइंस पूरा एक्सपेरिमेंटल होता है, एक्सपेरिमेंट पर ही साइंस जो है वो आधारित है, तो ये सारी चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट है। बाकी क्विज हम नहीं कराएंगे, वो साइंस में इतना अच्छा नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर सी ही यहाँ पर बिल्कुल सही है। Next question, question number 14, for an effective discussion in class 7 on the topic why smoke rises up, a science teacher should. कक्षा 7 की एक अवधारणा धुआं ऊपर क्यों उठता है पर प्रभावशाली चर्चा के लिए एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? डिस्करेज क्वेश्चन ड्यूरिंग डिस्कशन, जी नहीं, ये तो बिल्कुल नहीं करेगा टीचर। चर्चा के दौरान कम प्रश्न पूछने चाहिए, ऐसा नहीं है। देखिए जब किसी चीज़ की चर्चा हो रही है, साइंस में क्या होता है, जिज्ञासा, क्यूरियोसिटी होती है, उसको शांत करना होता है, क्योंकि यहाँ पर नई नई चीज़ें होती हैं, तो सीधी सी बात है बच्चे क्वेश्चन तो पूछेंगे, और अगर आप उनकी जिज्ञासा को ही शांत कर नहीं कर पाएंगे और ये कह देंगे कि अभी आप इस क्वेश्चन को मत पूछो, तो ये बिल्कुल सही नहीं होगा। तो ये ऑप्शन हो गया बाहर। Provide a common platform to the learner, जी हाँ, बच्चों को एक समान मंच देना चाहिए, सभी बच्चों को इक्वल है, इक्वल प्रायोरिटी मिलेगी, किसी को भी ऐसा नहीं कि स्पेशल प्रायोरिटी मिल रही है खाली उस पर फोकस करा करा जा रहा है, सभी बच्चों को समान मंच देना होगा, ये बात हो गई सही। Acknowledge learner responses to sustain their interest, जी हाँ, बच्चों की रुचि बनाए रखने के लिए उनकी प्रतिक्रियाओं को स्वीकार करना चाहिए, चाहे वो गलत ही बात कह रहे हैं, लेकिन टीचर को उनको मोटिवेट ही करना चाहिए। अगर टीचर उनको डिस्करेज कर देगा तो बच्चे सुनेंगे नहीं, डिस्कशन में पार्टिसिपेट करेंगे ही नहीं, वो वहाँ पर क्या हो जाएंगे, उससे बाहर हो जाएंगे, वो एक्टिवली वहाँ पर इन्वॉल्व नहीं होंगे। तो चाहे बच्चा गलत बात कह रहा है, गलत प्रश्न पूछ रहा है या गलत जवाब दे रहा है या कुछ गलत चीज़ भी बोल रहा है, तो हमें उसे स्वीकार करना चाहिए टीचर को, ताकि बच्चा उस डिस्कशन में एंड तक बना रहे। Summarise and assess the learners idea at the end of discussion, चर्चा के अंत में बच्चों के विचारों का सारांश करते हुए आकलन करना। जी हाँ, जब चर्चा अंत होगी तो सबसे पूछा जाएगा कि आपको क्या समझ में आया, आप अपने विचार दीजिए, वो सारी चीज़ों को समराइज करना डिस्कशन के एंड में, ये भी अच्छा होगा। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन ही गलत है, बाकी बी सी डी ये एक इफेक्टिव मेथड होंगे डिस्कशन के दौरान, तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, B C and D. Next और लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15। अगर किसी स्टूडेंट ने वीडियो को लाइक नहीं किया है और उनको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। क्वेश्चन देखते हैं, which one among the following question would be an open ended question. नीचे दिए गए प्रश्नों में से कौन सा मुक्त अंत वाला प्रश्न है? और मुक्त अंत वाले प्रश्न में मैंने बताया था वहाँ पर हमेशा ऐसा क्वेश्चन होगा, यदि ऐसा होता, अगर ऐसे होता, ये चीज़ें वैसे होती, ऐसे होती। जब भी इस तरह की बातें आती हैं जहाँ पर बच्चे बहुत अनेकों आंसर दे सकते हैं, बहुत ही डिफरेंट आंसर वहाँ पर हर बच्चे का हो सकता है, तो वो आपका ओपन एंडेड क्वेश्चन होता है, मुक्त अंत वाला प्रश्न होता है। तो हमें बताना है कौन सा यहाँ पर वही प्रश्न है।
Why do we slip on banana peel, तो ये तो एक सिंपल सा आंसर होगा क्योंकि घर्षण, घर्षण की वजह से ऐसा होता है, वहाँ पर घर्षण कम होता है तो हम फिसल जाते हैं, तो सभी का आंसर एक सा होगा, तो ये ओपन एंडेड नहीं है। What would happen if force of friction cease to exist, यदि घर्षण बल ना हो तो क्या होगा। यहाँ पर बच्चे अलग-अलग आंसर देंगे और क्वेश्चन कैसे बना, यदि ये चीज़ ना हो तो वो कैसे होगी। तो यहाँ पर बच्चे एक आंसर नहीं देंगे क्योंकि ये कोई क्वेश्चन का एक एग्जैक्ट आंसर नहीं है। यहाँ पर हमने बच्चे को सोचने के लिए मजबूर करा है कि अच्छा ये चीज़ ऐसे होगी तो बताइए कैसे होगा। तो अलग-अलग बच्चों के अलग-अलग आंसर आएंगे। तो ऑप्शन नंबर बी ही जो है ना वो आपका ओपन एंडेड क्वेश्चन होगा। Why it is easier to roll a barrel than on slide it on a flat surface, ये भी फ्रिक्शन की वजह से होगा। How do banked curved on road prevent skidding, ये भी जो है ढालू वक्र सड़कों पर फिसलने के लिए किस प्रकार रोकते हैं। तो ये सब जो है इनके एग्जैक्ट आंसर होंगे, लेकिन जो ऑप्शन नंबर बी है वो आपका ओपन एंडेड क्वेश्चन है। तो ये थे आपके 15 क्वेश्चन। मुझे लगता है सभी क्वेश्चन आपको क्लियर हुए होंगे। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है और इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहना है। Thank you for watching.